Sarbat Ne Dil Jeet Liya. पाठ के उद्देश्य, लड़ाई झगड़ा न करके प्रेम पूर्वक व्यवहार करना। एक छह सात वर्ष की छोटी सी लड़की गोपाली अपने घर के बाहर अपने दोस्त मोहित के साथ खेल रही थी। खेल में दोनों के बीच कहा सुनी हो गई, जो जल्दी ही लड़ाई में बदल गई। आखिर में मोहित ने गोपाली को खूब बुरा भला सुनाया और फिर उससे बात करनी बंद कर दी। अब क्या था, गोपाली की आँखें गुस्से से लाल हो गईं। वह पाँव पटकती सीधे घर जा पहुँची। घर में उसके पिता अपने एक मित्र के साथ बैठे बातचीत कर रहे थे। वे सज्जन गरीबों और दुखियों के बड़े हमदर्द थे। पिता ने अपनी बेटी का क्रोध से तमतमाया हुआ चेहरा देखा तो पूछ बैठे, क्या हुआ बेटी?
नहीं पिताजी, कुछ नहीं। जरा मुझे अपनी छड़ी दीजिए, मैं एक लड़के की पिटाई करूँगी।
गोपाली ने गुस्से में कहा, तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए। पिता के मित्र ने समझाया।
उसकी यह मजाल कि वह मुझे बुरा भला कहे और आप चाहती हैं कि इस पर भी मैं उसे कुछ नहीं कहूँ।
गोपाली ने कहा,
मैं उसे हरगिज़ नहीं छोड़ सकती, उसे ज़रूर सजा दूँगी।
मित्र बोले, उसने ऐसा इसलिए किया होगा क्योंकि उसे भी गुस्सा आ गया होगा। आखिर उसे मारने से तुम्हें क्या फ़ायदा होगा? उल्टा बाद में तुम्हें ही तकलीफ़ होगी। इसके अलावा उसे इस प्रकार सजा दोगी तो उसके मन में तुम्हारे प्रति हमेशा के लिए दुश्मनी पैदा हो जाएगी। हमें ऐसा काम करना चाहिए कि वह अपने किए पर पछताए। इतना कहकर वे एक गिलास शरबत का उठाकर लाए और गोपाली के हाथों में थमा कर बोले, जाओ उसे यह शरबत पिला दो। न चाहते हुए भी जब गोपाली ने शरबत का गिलास ले जाकर मोहित को दिया तब वह हैरान रह गया। साथ ही उसे अपने व्यवहार पर पछतावा होने लगा। मोहित ने गोपाली से अपने व्यवहार के लिए क्षमा मांगी। गोपाली ने खुश होकर मोहित को क्षमा कर दिया। दोनों में फिर दोस्ती हो गई। पाठ संदेश, किसी से बदला न लेकर हम अपने अच्छे व्यवहार से सबका दिल जीत सकते हैं।